विधायक और कलेक्टर ने जिला चिकित साले में राजमाता सिंध्या की आदम कद प्रतिमा लगाने को लिकर चिकित साले परिसर का निरीक्षन किया जिला कलेक्टर जुतेंद्र सिंग राज़े ने बताया कि पूर्व में नीमच विधायक ने जिला चिकित साले में राजमाता सिंध्या की प्रतिमा लगाने को लेकर चर्चा की थी इस दोरान जिला चिकितसाले परिसर में जगह का निरीक्षन कर जगह चिन्नित की जाएगी साथ ही नगरपाली का CMO को निर्देशित किया गया है कि जगह का सीमांकन कर प्रतिमा लगाने के लिए प्रस्ताव भेजे अब नीमच मंसोर जिला चिकितसाले में राजमाता सिंधिया की आदमकद प्रतिमा लगाने को लेकर भी तैयारिया चल रही है जिसको लेकर जिला चिकितसाले परिसर का निरीक्षन किया गया जल्धी चिकित साले परिसर में राजमाता सिंध्या की प्रतिमा इस्थापित होगी इस दोरान कलेक्टर विधायक जिला अस्पताल CMHO नगरपाली का CMHO नों जिला चिकित साले में निर्माडा धीन और नव निर्मित भवनों का निरीक्षन भी किया इसका उन्यन मद्य प्रदेश के मुक्षिबंतरी शीराशीं चोहान साथ बने तब से लगातार हो रहा है आप देख रहे होंगे कि यहां ट्रामा सेंटर बना यहां शिशू वाइड बना और यहां जिला चिकित साले का उन्यन हुआ जिसमें सामाजिक संस्ताओं ने विकरम न यहां पर एक राजमाता जी नाम पर जस्पताल का नाम रखा गया है पूर मेरी यहां पर एक उनकी स्कृती में उनकी बड़ी मुद्टी लगाने अधरी यहां पर जाने के लाज़ा है उसी के वश्चे में हम लोग जमीन चिन्नित करने के लिया है इसको नंगर पाले का निद्धेश दिया है के इनकी जो भी सिमांकन टराकर जो भी उफिक्त जमीन है उसको बना करें आशासम को पर जाजाए जाए आए आए